सज्जनों, मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि पितृदोष जो होता है उसके कारण हमें बेवजह परेशानियों का सामना करना पड़ता है। आपका वास्तुशास्त्र भले ही घर का सही हो, घर में जिस दिशा में जैसा रंग होना चाहिए वैसा हो सकता है आपके घर में हो, आपकी कुंडली ऊपर से दिखने में अच्छी लगती हो, हो सकता है आपकी एजुकेशन सही हो, परंतु फिर भी घर में आप देखेंगे कि बेवजह परेशानियों का सामना करना पड़ता है। जितनी आपने पढ़ाई की है उसके हिसाब से आपको नौकरी नहीं लगती। अगर आपकी नौकरी लग जाए तो आपको उतनी सैलरी नहीं मिलती। कभी-कभी अनायास एक्सीडेंट होते रहते हैं। शादी नहीं होती है घर में जवान लड़के लड़कियों की। शादी हो भी जाती है तो बहुत सालों तक बच्चे नहीं पैदा होते हैं। यानी आप ऐसा कह सकते हैं कि जो चीज़ नहीं होनी चाहिए नॉर्मल परिस्थितियों में, परंतु वो घर में होती रहती है। पैसे की आय बहुत होती है तो पैसा बचता नहीं है, इधर उधर मालूम ही नहीं चलता है आपको कि पैसा किधर खर्च हो गया। और जैसे कभी किसी घड़े में कोई छोटा सा सुराख हो जाता है तो पैसा उसमें से पानी बहता रहता है और घड़े में पानी कभी टिकता नहीं है, तो उसी तरीके से आपके घर में भी पैसों की आय तो होती रहती है। जैसे घड़े में आपने पानी तो भरा पर पानी टिका नहीं क्योंकि घड़े में छेद है तो पानी बहता रहता है। उसी तरीके से घर के अंदर भी पैसों की आय तो होती है पर मालूम नहीं पैसा कहाँ चला जाता है और खर्चा होता रहता है। तो ये सब जो छोटी-मोटी बेवजह परेशानियाँ आपको होती रहती है, कभी-कभी अनायास एक्सीडेंट हो जाता है, उन सब के पीछे जो कारण होता है वो पितृदोष का होता है। दूसरे कारण भी हो सकते हैं, पर पितृदोष बॉटम के अंदर मैं आपको इतना बता सकता हूँ कि अगर आपने पितृदोष दूर कर लिया तो घर में बेवजह परेशानियों का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा। मैं पितृदोष के ऊपर हर अमावस्या को, हर महीने में एक अमावस्या आती है और हर अमावस्या को मैं पितृदोष शांति के लिए, पितृदोष दूर करने के लिए यज्ञ करता हूँ। और जो भी सज्जन इसमें भाग लेना चाहे वो मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। अमावस्या की रात्रि बस हर महीने में सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ एक बार, हर महीने यानी 30 दिन के अंदर सिर्फ एक अमावस्या आती है और वो अमावस्या की जो तिथि होती है वो पितृदोष दूर करने के लिए, पितरों की शांति के लिए ही होती है।
अमावस्या का दिन जो होता है वो पितरों के लिए ही होता है। तो आप पितृदोष दूर करने के लिए मैं जो हर अमावस्या को यज्ञ करता हूँ, आप उसमें भाग लें। आप उसमें कैसे भाग ले सकते हैं उसके लिए आप मुझसे कांटेक्ट करें तो मैं आपको बता दूंगा कि आप उसमें कैसे भाग ले सकते हैं। हर महीने की अमावस्या को मैं यज्ञ करता हूँ, तो आप मेरे से कांटेक्ट कीजिए। आने वाली अमावस्या जो है वो 12 दिसंबर को है। 12 दिसंबर को अमावस्या की तिथि आएगी और 12 दिसंबर की रात्रि को मैं पितृदोष दूर करने के लिए यज्ञ करूंगा। आप उसमें कैसे भाग ले सकते हैं आप मेरे को फ़ोन करके बता देना। 8302134887 इस नंबर पर आप मुझे कॉल करिए और आप इसमें भाग लीजिए। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा, जय गुरुदेव।